प्रयागराज से durg आ रही स्लीपर बस में गौरेला बैरियर के समीप बांधा मोड़ा के पास मंगलवार को तड़के तीन बजे आग लग गई। बताया जा रहा है कि ब्रेक से चिंगारी निकलने के बाद पिछले टायर में आग लगने से पूरी बस देखते ही देखते धू धू कर जल गई। हादसे के समय बस में करीब सत्तर यात्री सवार थे। गनीमत रही कि समय रहते सभी यात्रियों को बस से उतार लिया गया और बताया जा रहा है कि बस के चालक को किसी अन्य वाहन के चालक ने बताया कि पिछले टायर से कुछ चिंगारी निकल रही है। ब्रेक शू के गर्म हो जाने के कारण ये आग बस के टायर में लगी, उसी के बाद ये हादसा हुआ।